वैसे मैं ज़्यादा प्रायोरिटी तो बुक्स पढ़ने को ही देता हूँ, फिर भी अगर बुक्स पढ़ने में किसी का इंटरेस्ट ना हो तो वो कुछ ऐसी मूवी देखें जिससे उसे बहुत कुछ सीखने को मिले। नमस्कार दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ the pursuit of Happyness, जिसे डायरेक्ट किया है गैब्रियल मुशीनो ने। <laughs> प्रोनाउंसिएशन देख लेना, कुछ गलत हो सकती है। और इसके जो राइटर हैं स्टीव कॉनराड, इन दोनों के नाम इसलिए लेने इसलिए अच्छा लग रहा है क्योंकि बहुत कमाल का काम है, ये कमाल की मूवी है। इसके अंदर कास्ट है Will Smith, जिन्होंने प्ले किया है क्रिस Gardner का किरदार, और इनके साथ Will Smith का ही बेटा Jaden Smith, जिन्होंने प्ले किया है क्रिस के ही बेटे का रोल, यानी क्रिस्टोफर का रोल। अब कहानी की बात करते हैं। वैसे इसकी कहानी रियल स्टोरी के ऊपर बेस्ड है और उसकी वाइफ लिंडा होटल में जॉब करती है और क्रिस ने बहुत सारे रुपए एक ऐसी मशीन के ऊपर खर्च कर दिए हैं या फिर इन्वेस्ट कर दिए हैं जो हड्डियों का एक अच्छी इमेज प्रोवाइड कर सके। मतलब कहें कि x-ray की तरह ही वो काम करती है, यानी कि x-ray से थोड़ी सी बेटर है, उससे बेटर इमेज क्वालिटी वो प्रोवाइड करती है, लेकिन उसकी कीमत x-ray से दो गुनी है। इसलिए ना तो कोई हॉस्पिटल वाला उसे ले रहा है क्योंकि उसकी कीमत के कारण, और वो कह रहे हैं जब x-ray से ही काम चल रहा है तो इस जैसी मशीन का वो क्या करेंगे। तो इतने सारे रुपए इन्वेस्ट करने के बाद सिर्फ उसके पास सेल्समैन के अलावा और कोई जॉब नहीं होती कि वो इन मशीन को बेच के अपने घर का खर्चा चला सके। लेकिन बहुत सारी कोशिश के बाद एक भी मशीन इसकी नहीं बिकती। खैर ये सब चीज़ें हो रही हैं, वो स्ट्रगल झेल रहा है। इसके बाद क्रिस की जो वाइफ लिंडा है वो भी अपनी लाइफ से तंग आ चुकी है क्योंकि कोई भी मशीन नहीं बिकी है। तो लिंडा एक दिन डिसाइड करती है कि वो अब क्रिस को छोड़कर न्यूयॉर्क में शिफ्ट होने वाली है, क्योंकि वहाँ पर लिंडा की कोई सहेली है, उसका बॉयफ्रेंड एक नया रेस्टोरेंट ओपन कर रहा है, तो वहाँ उसे जॉब मिल रही है। तो लिंडा क्रिस को छोड़ के चली जाती है, लेकिन क्रिस अपने बेटे को अपने से दूर नहीं जाने देता क्योंकि वो उसे बहुत प्यार करता है। कुछ टाइम बाद जब उसकी वाइफ उसे छोड़ देती है तो मकान मालिक जिस घर में वो रह रहा है उसका सामान बाहर रख देता है, क्योंकि उसने तीन से या चार महीने तक किराया नहीं दिया होता क्योंकि कोई मशीन नहीं बिकी होती। और इस बीच क्रिस जो है वो एक नई स्टॉक होल्डर की एक कंपनी है, स्टॉक होल्डिंग जो कंपनी होती है वो एक एज ए स्टॉक होल्डर की तरह वहाँ पे एक internship में चला जाता है छः महीने के लिए। अब साथ ही साथ उसे मशीन भी बेचनी है, उसके पास घर भी नहीं है तो उस घर को भी खोजना है। तो वो स्टार्टिंग में जब उसकी कुछ मशीनें होती हैं वो चार महीने तक उन मशीनों को बेच कर जैसे तैसे कम दाम में उन्हें बेच कर अपने चार महीनों का खर्चा निकाल लेते हैं, क्योंकि इसकी internship जो होती है वो छः महीने की होती है। और इसने सोचा होता है कि ये internship जब खत्म हो जाएगी तो इसे जॉब भी मिल जाएगी। लेकिन ये जो स्टॉक होल्डर की जो internship होती है ना तो इसको आ, कोई सैलरी मिल रही होती है, उसके अंदर फ्री उसे काम करना पड़ता है, और ना ही यहाँ पे इसके लास्ट में ये होता है कि कोई पक्का वादा किया होता है कि जब अगर ये internship कंप्लीट हो जाएगी, जब एग्जाम इसका होगा और इस एग्जाम में तुम नंबर अच्छे ले आओगे तो तुम्हें कोई जॉब मिल जाएगी, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। फिर भी वो उस चीज़ में वो लगा हुआ होता है, अपनी मेहनत उसमें लगाई हुई होती है। तो खैर चार महीनों तक जैसे तैसे उसका खर्च उसका खर्चा निकलता है, वो अपनी मशीनें बेच बेच कर। लेकिन जब चार महीने बाद उसकी सारी मशीनें बिक जाती हैं, उसके पास अब खर्च करने के लिए या फिर कहें कि उसके पास कुछ भी रुपया नहीं होता कि अब उसके पास रेंट देने के लिए नहीं है, खाना खाने के तक के पैसे नहीं है।
तो ऐसी स्थिति आ जाती है कि अब दो महीने बचे हैं, उस दो महीने में जैसे तैसे उसे internship भी कंप्लीट करनी है, अपने बच्चे को भी उसने अपने साथ रख रखा है तो उसे भी खिलाना है, रहने के लिए अब घर भी चाहिए। ये जो दो महीने होते हैं ये सबसे उसके उसके जीवन के सबसे हार्ड दिखाए गए हैं। उसके पास घर नहीं है तो वो एक ऐसी जगह जाते हैं जहाँ पे उसे घर मिल सके। पता नहीं ऐसी जगह वो दिखाई गई है मूवी के अंदर कि भी रात के लिए जो भी होमलेस होते हैं उनको प्रोवाइड किए जाते हैं, घर जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं। घर नहीं, एक कहें कि एक हॉल प्रोवाइड किया जाता है जहाँ पे सोने के लिए उन्हें एक रात के लिए सोने दिया जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट। तो वहाँ पे जो होती है एक लाइन लगती है, तो उस लाइन में बहुत पहले लगना पड़ता है, तीन से चार घंटे बाद वहाँ जाके नंबर आता है कि हाँ। फिर तो क्रिश क्या करता है, जो नौ घंटे में जो उसके कलीग काम कर रहे हैं वो उसको जैसे तैसे छः घंटों में ख़त्म करता है और उसे करना ही पड़ता है क्योंकि उसके पास टाइम नहीं है। वो जाएगा, वो लाइन में लगेगा ताकि उसे उस हॉल में जगह मिल सके, ताकि अपने बच्चे को सुला सके, अपना खून बेचता है ताकि थोड़े बहुत रुपए ले सके। और बहुत सारी उस चीज इस मूवी के अंदर ऐसी ऐसी चीज़ें दिखाई दी गई हैं कि एक टाइम ऐसा आता है कि क्रिश के पास अब जब उसके पास ये शेल्टर में उसे जगह नहीं मिलती तो एक रात वो मेट्रो के टॉयलेट में भी गुजारता है अपने बच्चे के साथ। उसका बच्चा उसकी गोद में सो रहा होता है और वो भी टॉयलेट में सो रहा होता है और बाहर दरवाजे के उसने दरवाज़ा बंद कर दिया होता है तो बाहर से कोई दरवाज़ा बार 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 खड़खड़ा रहा होता है रात को, तो उसकी एक टांग से अपने दरवा, उस दरवाजे को लगा के बैठा है ताकि आवाज़ ना आए या फिर कोई धक्का दे के ना आ जाए। वैसे कुंडी लगाई होती है वो, मतलब डर होता है ना उस चीज़ को। तो ये वाला जो सीन मैंने देखा ना यार, इतना इतना स्ट्रगल उस उस टाइम लगा, इतनी डर जो महसूस हुआ उस सीन को देखकर, या कहें कि इतना इमोशनल हो गया कि जो भी इसे देखेगा उसकी आंखों में ज़रूर आंसू ज़रूर आ जाएंगे। हाँ, ये ज़रूर है कि अब ये जब लास्ट में होता है कि लास्ट में ज़रूर सक्सेस होता है, उसे स्टॉक होल्डर की जॉब भी मिलती है और एक अपनी कंपनी भी शुरू करता है और कुछ टाइम बाद उस कंपनी को बहुत ज़्यादा मिलियन डॉलर में वो बेच भी देता है। और सबसे खूबसूरत बात मुझे क्रिस के एटीट्यूड की लगी कि क्या होता है कि आपसे भले कोई आपकी आज़ादी छीन ले, लेकिन एक चीज़ जो आपसे कोई नहीं छीन सकता वो आपके सोचने का नज़रिया। जो आपकी सोच होगी वही आपका एटीट्यूड बनता है। आप मेहनत करते हो, आपको उसका परिणाम जरूर मिलेगा, ये आपको पता है। हर दिन अपने आप को आप आगे बढ़ाने की कोशिश करते हो, एक दिन उसका नतीजा आपको जरूर मिलेगा। और वो दिन कौन सा होगा, शायद कल हो सकता है या उससे आने वाला अगला दिन हो सकता है, कौन सा दिन होगा, लेकिन ये जरूर तय है कि वो दिन जरूर आएगा। अब ये मत बोलना कि ये ऐसी मूवी देखकर मैं मोटिवेशन का मेरे ऊपर भूत चढ़ गया, ऐसा नहीं है यार। मैं भी अपनी डेली लाइफ में इस चीज़ को मानता हूँ और कर भी रहा हूँ, निरंतर कोशिश कर रहा हूँ। मेरे hard work plus smart work के साथ मैं इसे हर दिन मैं करता हूँ और मुझे यकीन है कि ये जो टाइम जो मैं चाहता हूँ, जो मैं चाहता हूँ, जो मैं कर रहा हूँ, या फिर आप भी उस हार्ड वर्क के साथ अपने जो भी चीज़ आप पाना चाहते हो, एक दिन वो चीज़ आपको ज़रूर मिल जाएगी। ये आप भी जानते हैं, हर कोई जानता है। ये तो एक कह सकते हो कि कुदरत का नियम है, जो उस चीज़ को पाने के लिए जिसने बहुत मेहनत की है वो उसे वो ज़रूर मिलेगी भी। कुछ ज़्यादा ही सीरियस हो गया, चलो बैक टू द पॉइंट.
हम मूवी पे वापस आते हैं। खैर मूवी की बात करें तो मूवी बहुत अच्छी है, आपको ये ज़रूर देखनी चाहिए। ये किसी भी तरह से आपको डिसअपॉइंट नहीं करने वाली, आप इसे हर एंगल से आप इसे इंजॉय करने वाले हो, चाहे वो डायरेक्शन की बात कर लो, चाहे आप उसकी स्टोरी की बात कर लो, चाहे आप उसकी एक्टिंग की बात कर लो, ये हर तरीके से कह सकते हैं कि आपके आप इसे जज करना चाहेंगे तो आपके हर जज के पहलू पर ये खरी उतरने वाली है। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा nine out of ten star. खैर बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video. मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।